Hello friends, welcome you all on YouTube channel smart exam preparation में drsatyendratripathi. दोस्तों आपको बता दूं कि ये एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी के द्वारा जो PhD के लिए एडमिशन नोटिफिकेशन निकाला गया है। दोस्तों इसमें हम लोग सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखिर जो है किन किन सब्जेक्ट्स के लोग जो हैं यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों उसके बाद जो है बाकी डिटेल के बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि आखिर किन किन सब्जेक्ट्स में यहाँ पे PhD admission के लिए जो है फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हो, जिससे कि आपको ये पता चल सके कि आपके काम का ये video है या फिर नहीं है। यदि आपके काम का video नहीं है तो आप चाहें तो वहीं से स्किप कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ हम लोग स्टार्ट करते हैं video को। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे नेम ऑफ डिपार्टमेंट दिया हुआ है, उसके बाद जो है नेम ऑफ वैकेंट सीट्स, ठीक है। इसमें फैकल्टी ऑफ साइंस की बात की गई है। दोस्तों इसमें टोटल नंबर आप देख लेना जो है अपने सब्जेक्ट में, केवल यहाँ पे सब्जेक्ट्स है जैसा कि मैं बता देता हूँ। जैसे दिया हुआ है फर्स्ट जो बात करें यदि हम लोग फैकल्टी ऑफ साइंस में जो है डिपार्टमेंट की, जैसे बॉटनी है, उसके बाद जो है सेकंड नंबर पे केमिकल एंड पॉलीमर इंजीनियरिंग, उसके बाद जो है केमिस्ट्री, उसके बाद कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग, उसके बाद जो है मटेरियल साइंस एंड इंजीनियरिंग, उसके बाद electronics and communication engineering, then seven number पे आप देख सकते हो फॉरेस्ट्री एंड बायोडाइवर्सिटी, उसके बाद जो है geography and disaster management, human physiology, उसके बाद जो है information technology, library and information science, उसके बाद जो है फार्मेसी, मैथमेटिक्स, माइक्रोबायोलॉजी। 15 नंबर पे देख सकते हो यहाँ पे जो है जूलॉजी, उसके बाद जो है फिजिक्स, उसके बाद स्टैटिस्टिक्स, ठीक है। अब जो है faculty of arts and commerce की बात कर लें तो इसमें जो है फर्स्ट नंबर पे देख सकते हो बंगाली है, उसके बाद बिजनेस मैनेजमेंट, उसके बाद जो है कॉमर्स है, then economics, उसके बाद एजुकेशन 5 नंबर पे, और 6 नंबर पे देख सकते हो यहाँ पे हिस्ट्री है, उसके बाद लॉ, फिर लिंग्विस्टिक्स एंड ट्राइबल लैंग्वेजेस, फिर 9th number पे देख सकते हो फिलोसफी, उसके बाद पॉलिटिकल साइंस, उसके बाद जो physical education, psychology, rural studies, Sanskrit, English, उसके बाद जो है सिक्सटीन, सिक्सटीन नंबर पे देख सकते हो ट्राइबल स्टडीज़ एंड एथिक्स, उसके बाद जो है सेवनटीन नंबर पे कोक बोरोक, उसके बाद जो है 18 नंबर पे म्यूजिक, देन 19 पे जो है फाइन आर्ट्स एंड 20 पे जो है हिंदी। तो दोस्तों ये जो है यहाँ पे हम लोगों ने देखा जैसा कि ये डिफरेंट डिफरेंट जो सब्जेक्ट्स की बात की गई है। उसके बाद जो अब हम लोग देखते लेते हैं कि आखिर जो है किस यूनिवर्सिटी का ये फॉर्म है और दोस्तों ये नोटिफिकेशन आप कहाँ से देख सकते हो, ठीक है। और दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है त्रिपुरा यूनिवर्सिटी, ये जो एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। और दोस्तों यहाँ पे यूनिवर्सिटी की वेबसाइट हम लोग देख लेते हैं। यूनिवर्सिटी की वेबसाइट जो है T R I P U R A U N I V dot A C dot in, ठीक है। दोस्तों एक बार फिर से यूनिवर्सिटी की वेबसाइट बताते हैं, T R I P U R A U N I V dot A C dot in. दोस्तों अब देख लेते हैं हम लोग कि आखिर जो इस PhD notification को कहाँ से आप देख सकते हो। तो दोस्तों आगे जब यहाँ पे नीचे आएंगे आप जो है तो यहाँ पे एडमिशन करके दिया हुआ है और यहाँ पे जब एडमिशन पे आप जो है क्लिक करोगे तो इस पे जो है आगे यहाँ पे एडमिशन पे जो है क्लिक करने के बाद ये ओपन होकर के आएगा यहाँ पे, जैसे कि आप देख सकते हो ये दोस्तों यहाँ पे PhD admission first number पे देख सकते हो, यहाँ पे जो दिया हुआ है PhD admission notification 2021 2022, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे जो है जब आगे आप जाओगे तो ये व्यू और डाउनलोड करके यहाँ पे दिया हुआ है, इस पर जब क्लिक करेंगे तो आप जो है इस नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। दोस्तों ऑलरेडी मैंने जो है इस नोटिफिकेशन को चूँकि डाउनलोड किया हुआ है तो दोस्तों अब हम लोग डिटेल में उसको जो है देख लेते हैं।
दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो PhD admission नोटिस, ये एकेडमिक सेशन 2021-22 की बात की गई, यहाँ पे जो है डेट 16 फरवरी 2022 का जो है, ठीक है। और यहाँ पे जो है अभी हम लोगों ने जैसे कि सब्जेक्ट की बात यहाँ पे ऑलरेडी कर चुके हैं हम लोग, तो इसके बारे में नहीं करेंगे, ठीक है, ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं। अब यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे एलिजिबिलिटी की बात की गई है, इसको एक बार आप लोग देख लेना, ठीक है, कि आप एलिजिबल हो या फिर नहीं हो। देन दोस्तों ज़रूर से जो है इस नोटिफिकेशन को आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से जाकर के डाउनलोड कर लें, पढ़ लें, समझ लें, सेटिस्फाई होने। यदि आपको लगे कि इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहिए तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई करें, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे जैसे एडमिट कार्ड की बात की गई है, उसको एक बार आप इन्फॉर्मेशन को इसको भी देख लें। फिर डेट ऑफ एग्जामिनेशन, दोस्तों इसमें जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ जो हमारे अकॉर्डिंग है, बाकी आप ज़रूर से इस पूरे डिटेल को जो है पढ़ लें। दोस्तों ये रेट जो आ, मतलब एंट्रेंस टेस्ट होने वाला है उसके बारे में यहाँ पे डिटेल दिया हुआ है, ठीक है। और उसके बाद जो है ये question pattern for written test, ठीक है, ये रिटन टेस्ट का जो है क्वेश्चन पैटर्न की बात की गई है यहाँ पे, इसको भी एक बार आप लोग देख लेना, ठीक है। अब यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शंस दिया है आपको, जब ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करोगे ये रेट 2022 के लिए, तो उसके लिए जो है कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, उसके उसको भी एक बार आप ज़रूर से यहाँ पे पढ़ लेना। जैसा कि दिया दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है, यदि हम लोग duration of online application form fill up की बात करें तो उन्नीस फरवरी ये उन्नीस फरवरी से लेकर छः मार्च 2022 तक जो है ये किया जा सकता है, ठीक है। और दोस्तों आगे फिर जो है यहाँ पे बात की है, ये जो बोल्ड में करके दिया हुआ है, जैसे an application will be required to upload his or her scan photograph, ठीक है, स्कैन फोटोग्राफ आपको जो है मतलब अपलोड करना होगा। फिर उसके बाद जो है प्रूफ ऑफ एससी और एसटी और ईडब्ल्यूएस और OBC central and non creamy layer और students from Jammu and Kashmir certificate, ठीक है, यदि एलिजिबल नहीं कोई तो, एंड पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट, मतलब यदि आप पे एप्लीकेबल होता है तो ये सर्टिफिकेट्स की भी बात की गई है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है रिक्वायर्ड फ़ी की बात करें हम लोग, तो जैसा कि दिया हुआ है यहाँ पे जो है अनरिजर्व या फिर ईडब्ल्यूएस के केस में एंड ओबीसी के केस में जो है एट एट हंड्रेड जो है यहाँ पे फ़ी रखी गई है। और बाकी कैटेगरी की बात करें जैसे कि एससी या फिर एसटी या फिर पीडब्ल्यूडी की, तो यहाँ पे जो है छः सौ फ़ी रखी गई है। अब दोस्तों आगे फिर यदि हम लोग बात करें दोस्तों यहाँ पे जो हमारे अकॉर्डिंग जो इंपॉर्टेंट बातें थी मैंने कोशिश किया यहाँ पे जो है आपको सारा बता दें। दोस्तों अभी रिसेंट में जो है कुछ अदर यूनिवर्सिटी के द्वारा जो है PhD के लिए एडमिशन फॉर्म आए हुए थे दोस्तों, तो उनके नोटिफिकेशन से रिलेटेड जो है वीडियोस ऑलरेडी हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं। उन वीडियोस को भी यदि आप देखना चाहें तो कोशिश करें कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है उन वीडियोस के सारे लिंक प्रोवाइड कर देंगे। और साथ ही साथ जो है आप चाहें तो हमारे चैनल के मेन पेज से भी जाकर के उन सारे वीडियोस को देख सकते हैं, या फिर जो है चैनल के प्ले लिस्ट से जाकर उन सारे वीडियोस को देख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आप सभी लोगों के लिए जो काफ़ी यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। दोस्तों यदि आपको यूजफुल आज का वीडियो लगा हो तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे किसी अदर इन्फॉर्मेशन के साथ। इतना पेशेंस के साथ जो आज का वीडियो वॉच करने के लिए thank you, thank you so much friends.